प्रधान न्यायधीश जस्टिस दीपक मिश्रा की कार्य प्रणाली पर प्रेस कॉन्फरेंस कर सवाल उठाने वाले चार न्यायधीशों में से एक न्यायमूर्ती रंजन गोगोई को देश का प्रधान न्यायधीश नियुक्त किया गया है नयमूर्ती रंजन गोगोई उन चार न्यायधीशों में सामिल हैं जिनोंने साल की शुरुआत में ही बड़ा कदम उठाया था आपको बता दें कि प्रधान नयायधीश दीपक मिश्रा तीन अक्टूबर को रिटायर हो रहे हैं और उनकी जगह पर तरुन गोगोई तीन अक्टूबर को पद भार ग्रहन करेंगे सेवा निवृती से पहले गोगोई इस पद पर एक साल तक रहेंगे रंजन गोगोई को 23 अपरेल 2012 में सर्वोच नियायले का नियायधीश नियुक्त किया गया था शीर्श दालत के वरिष्टतम तीन नियायधीशों नियायमूर्ती जेचेल मेस्वर, मदन बी लोकूर और कुरियन जोसेफ के साथ नियायमूर्ती गोगोई ने जनवरी में अप्रत्याशित रूप से प्रेस कॉन्फरेंस कर प्रधान नियायधीश, नियायमूर्ती दीपक मिश्रा द्वारा नियायधीशों के मामले में आवंटन पर सवाल उठाया था नयमूर्ती रंजन गोगोई का जन्म 18 नवंबर 1954 को हुआ था एक वकील के रूप में 1978 में उन्होंने अपने करियर की शुरुवात की थी उन्होंने गुवाहटी हाई कोट में समवैधानिक मामलों के अलावा कम्पनी और कर मामले में भी वकील की भूमिका निभाई 28 फरवरी 2001 को गुवाहटी हाई कोट के इस्थाई न्यायधीश के तौर पर वो नियुक्त हुए वहीं 12 फरवरी 2011 को पंजाब और हरियाना हाई कोट में मुख्य न्यायधीश के तौर पर उनकी नियुक्त की गई थी सोशल मीडिया पर खबरों की लगातार अपडेट के लिए आप देखते रहिए हमारे चैनल को और हमें सब्सक्राइब भी करें